गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, दस्वें किक्षा में सुर्दास के पद्गविता के पद्यां सामने कर लिए हैं, आगे इसके अभ्यास के परसन करते हैं, पहला परसन है गोपियों द्वारा उधो को भाग्यवान कहने में क्या वेंगे हैं? गोपियों ने उधो को भाग्यवान क्यों कहा क्या वेंगे हैं? तो एको गोपियां उधो को भाग्यवान कहते हैं, कि हे उधो तुम हो अतिबड भागी, वास्तों में गोपियां उधो को एभागा मानती हैं, क्योंकि उधो स्रीकर्षन के मित्र हैं, स्रीकर्षन के बहुत न निकट रहते हैं लेकिन फिर भीवी स्रीकर्षन को एक साधारन पुरुष मानते हैं, तो इसलिए गोपियां उधव को भागा मानती हैं, परंतो ये वेंग्यात्मक रूप से उसे भाग्यवान करती हैं, उस पर कटाक्स करती हैं, तो इस प्रकास से क्या वेंगय नहित हैं कि गोपियां उधव पर वेंग्यार करती हैं, वास्तों में उसे भागा मानती हैं, क्योंकि उधव स्रीकर्षन के मित्र हैं, उनके बहुत निकट रहते हैं, फिर भी वे उन्हें नहीं समझ पाए और उनको केवलेक साधारन पुरुस मानते हैं. अगला प्रसंद क्या हैं? उधव के विवार के तुलना किस किस से की गई है? उधव के विवार के तुलना किस किस से की गई है? गोपियों ने उधव के विवार के तुलना कमल के पत्ते से की हैं, और तेल की गगरी से की है. कितने हैं? पुरिएनि पात रहत जल भीतर तारस द जिस प्रकार कमल का पत्ता पानी में रहता है और उस पर पानी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता और तेल का घड़ा जल में रहने पर भी उस पर जल की कोई बून नहीं लगती उसी प्रकार से स्रीकर्शन के इतने निकट रहने पर भी उधव पर उनका कोई प्रभाव नहीं पड़ा है तो वे उधव की वेभार के तुलना कमल के पते और तेल के घड़े से करती हैं गोपियों ने किन किन उधारनों के माध्यम से उधव को उलाने दिये गोपियों ने कमल के पते और तेल के घड़े के माध्यम से उधव को उलाने दिये कि जिस परकार वही पहले जो दूसरा परसंद का उतर था लगवग वही इसी परसंद का हैं कि जिस परकार तेल का घड़ा जो तेल का घड़ा चिकना होता है पानी में रखने पर भी उस पर पानी की बुन नहीं लगती है और कमल हम देखते हैं कमल किचड में रहता फिर भी बहुत सुंदर खिला रहता है तो उसी प्रकार से जैसे की किचड का परभाव कमल पर नहीं पड़ता और तेल के घड़े पर पानी का प्रभाव बूंद नहीं लगती उसी प्रकार उधव स्रीकर्शन के निकट रहकर भी उ से किया तो गोपियां कि विरह की पेड़ा सुरीकर्शन से जैसे दूर होने के कारण वे विरह की पेड़ा सहन कर रही थी और समय के आधार पर अपने दिन व्यतित कर रही थी कि स्रीकर्षन के आने में समय बीटता जा रहा था और उनके आने का समय जो नजदीक आता जा रहा था तो इसे आस में वे अपने दिन व्यातित कर रही थी कि उधव योग का संदेश लेकर आए और इस योग के संदेश से स्रीकर्षन के आने की उमिद समाप्त हो गई तो इस प्रकार से गोपियों की विरह की पेडा में उधव के संदेश ने घी का कार्यक रहे उस पेडा को और अधिक बढ़ा दिया मरजादा ने लही के माध्यम से कौन सी मरियादा ने रहने की बात की जा रही है मरजादा ने लही गोपियां कहते न कि अब धीर धरी क्या मरजादा ने लही तो श्रीकर्शन जी मतूरा जाते इसमें गोपियों से एक वर्स का समय लेकर गए थे एक वर्स में वापिस आने का वादा करके गए थे परन्तों वहां राजशी कारण राजशी कामकाज में वे लगे और एक वर्स का समय पूरा होने पर उधव को योग का संदेश दे कर भेजा तो इस परकार से श्रीकर्शन अपना वादा पूरा नहीं कर पाई तो गोपियां इसी वादे को तोड़ने के उस्रीकर्शन के वादे की मरियादा नरहने की बात कर रही है कैसे मरियादा नरहने की बात कर रही है कि स्रीकर्शन ने जो अपने एक वर्स में वापिस आने का वादा तोड़ा है इसी वादेकें मर्यादा का उलंगन करने की बात कर रही है करशन के परती अपने अनन्य प्रेम को गोपियों ने किस परकार भी वेक्त किया है करशन के परती अपना अनन्य प्रेम वेक्त करते हुए गोपियां क्या खेती है कि हे उधव हम तो स्रीकर्षन के प्रेम में उसी प्रकार लगी हुई है जिस प्रकार से गुड़ पर चीटी लगी हुई हो तो गोपियों ने स्रीकर्षन के परती अपने प्रेम भाव को निमलिखी डंग से वेक्त किया है नमबर एक कि जिस प्रकार गुड़ पर चीटी लगी रहती है उसी प्रकार से गोपियां भी स्रीकर्शन के प्रेम में लीन है दूसरा क्या कहती है कि जिस प्रकार हारिल पक्षी पंजे में लकड़ी को कसकर पकड़े रहता है उसी प्रकार से हमने भी नंद नंदन को अर्थात स्रीकर्षन को अपने हर्दे में दरड़ता से बसाया हुआ है आगे भी क्या खती हैं कि भी दिन रात सोते जागते हमेशा स्रीकर्षन स्रीकर्षन ही रठती रहती हैं और ये योग का संदेश कड़वी ककड़ी के समान कड़ लग रहा है तो इस प्रकास से गोपियों ने स्रीकर्षन के परति अपने अनन्य प्रेम भाव को व्यक्त किया है कि उनकी स्रीकर्षन के नया आने पर जो उनको पीड़ा हुई है वह एकथनिये है और असीम है उसे का वर्नन नहीं किया जा सकता कहा नहीं जा सकता और उस पीड की अभिव्यक्ति करती हैं गोप्यों ने उधव की योग की सिख्षा कैसे लोगों को देने की बात कई है जिनका मन चक्र की तरह घुमता रहता है एक जगर सिथर नहीं रहता गोप्यां कहते हैं कि हमारा मन तो स्रीकर्षन में सिथर हो चुका है भ्याइग जगर सिर कर्ष्षन में लग चुका है आप या संदे सुन को दें जिनका मन भटकता रहता है एक जगर स्थर नहीं रहता है देना तो गोपियों का योग साधना के परती कैसा दृष्टी कौन है, गोपियां योग साधना को कड़वी ककड़ी के समान कड़वा मानती हैं, वे कहते न कि योग का संदेश ऐसा लगता है, मानो कड़वी ककड़ी चकली हो, और दूसरा योग संदेश को एक बिमारी मानती हैं एक रोग मानती हैं क्या खते हैं ये उद्व आप एक कौन सी बिमारी हमारे ले ले आए जो न कभी देखी गई है ने सुनी है और नहीं भोगी गई है तो इस परकार से गोपियां योग संदेश को कड़वी ककड़ी के समान कड़वा और एक बिमारी एक रोग के समान मानती हैं गोपियों के अनुसार राजा का धरम क्या होता है? गोपियों के अनुसार राजा का धरम होता है कि राजा परजा के साथ जो है नीती करे, न्याय करे और परजा को कभी सताय नहीं गोपियों को कर्षंग में ऐसे कौन से प्रिवर्तन दिखाई देते हैं जिनके कारण अपना मन वापिस पाना चाती हैं तो यहां गोपियां कहती है कि स्रीकर्षंग जी तो बड़े राजनितिक बन गए हैं वे पहले ही बहुत चालाक होते थे और अब तो उन्होंने राजनितिक के बड़े बड़े गरंथ पड़ लिए हैं इसलिए बड़े राजनिताओं की तरह ही वे अपना वादे से मुकर गए हैं एक वर्स में वापिस आने का वादा किया था और अब वे अपना वादा तोड़ रहे हैं तो वे बड़े राजनितिक बन गए हैं तो गोपियां उदा सोकर करते हैं कि अब हमें स्रीकर्शन से कोई उमीद नहीं है और हम तो अपना वह मन वापिस पाना चाते हैं जो वो मचूरा जाते इसमें चुरा ले गए थे तो कौन से प्रिवर्तन दिखाई दिये जो स्रीकर्शन अब बड़े राजनितिक बन गए हैं राजनितिक के बड़े गरंथ पड़ लिए हैं इसलिए इनने राजनिताओं के समान अपने वादा तोड़ रहे हैं वादा तोड़ना राजनिताओं का काम होता न गोपियों न अपने वक्के चातुरिय के अधार पर ज्ञाने उधव को प्रास्त कर दिया। उनके वक्क चातुरिय की विशेश्थाइन बताएं। तो गोपियां जो स्रीकर्शन की अनन्य भगत थी और जब उधव उन्हें निर्गुन भगती का संदेश देता है। देखो इस कविता में सगुन वन निर्गुन दोनों भगती भाव में सगुन भगती भाव की निर्गुन पर सगुन की विज़े दिखाई गई है। सगुन भगति भाव क्या होता है सगुन में मूर्ति पूजा जैसे होती है किसी का साकार रूप की पूजा की जाती है सगुन भगति जैसे हम स्रीकर्सन को मानें ये विशिव जी है ये हनुमान जी किसी का साकार रूप मानकर देवी देवताया भगवान का साकार रूप मानकर उसकी पूजा होती ही सगुन भगती होती है और भगवान को निराकार मान करके निराकार है हर स्थान पर है जैसे तपश्या करते हैं रीशिरी निर्गुन भगती तो उधव जब गोपियों को निर्गुन भगती का संदेश देता है कि वे स्रीकर्शन को भुला कर निर्गुन भगती करें, तो गोपिया काफी नाराज हो जाती हैं, और कुरोधीत हो जाती हैं, प्रंतु उधव गोपियों की अतीति भी हैं, और स्रीकर्शन जी के मित्र भी हैं, इसलिए उनके सिधर डंग से उनका अपमाल नहीं कर सकती, तो गोपियां बड़े ही चातुरियता आप उनके प्रेम से छूते रहे और अपने आपको भोली-भाली बताती हैं। गोपियां उधव की तुलना भौरे से करती हैं। भौरे के माध्यम से ही उधव को उलाने देती हैं। क्योंकि उधव का रंग भी सामला है और वे बाग में हैं वापकुलों पर भौरे घुम रहे हैं। तो भौरों के माध्यम से ही उन्हें उलाने देती हैं। तो इस प्रकार से गोपियां बड़े ही चातुरियता पूर्वक की उधव नाराज भी नहों और उनको पुलहाने भी देती हैं। संकृत पदों को ध्यान में रखते हुए सूर्दास के भरमर्गित की विसेष्टाएं बताएं। तो यहां पर भरमर्गित की विसेष्टाओं में क्या आएंगे उनकी भासा संबंदी विसेष्टाएं। भासा संद्रिय में या सिल्फ संद्रिय में जो हम लिखते हैं। तो सूर्दास जी के भर्मर्गीत में जैसा पहले अभी मैंने बताय था, यहाँ पर निर्गुन भक्ती पर सगुन भक्ती की विजय दिखाई गई है, निर्गुन और सगुन भक्ती के बारे में अभी मैंने बताय था आपसे क्या होती है, और भर्मर्गीत जो इसमें सूर्द का प्रियोग किया है माधूर ये गुण विद्मान है भगती भाव की सुंदर जहलक मिलती है या भगती भाव भी विद्मान है दो हच जो छंद का सुंदर प्रियोग किया गया है सरंगार रस का इसमें प्रियोग हुआ है या वात्सल्य रस सरंगार से अधिक वात्सल्य रस का इसमें प्रियोग हुआ है भगती भाव जो दिखाते हैं गोपिया तो इस परकार से उनके भरमरगित की ये विसेश्थाएं हम यहां बताते हैं जो पीछे मिने लिखवाई भी थी बावसंद्रिये जो था भासा संदृ को आपको याद करने है इतने इंए 2 परसन है सबी परसन आपको अच्छे तरह से याद करणे है नोट करने है